हालो एंग गुड मॉनिंग एवरिवन आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ग्लॉस पर मैं हूँ डॉक्टर मॉनिका और आज हम 5 दिसंबर से रिलेटेट जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेशन बन सकते हैं उन पर डिसकेशन करने वा है जो अपनी जिन्दगी में कुछ पाना चाते हैं वो समुंदर में भी पत्रों के पुल बना लेते हैं तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन फॉस्ट क्वेशन है हुएस रिसीवड पैरा स्पोर्ट्स परसन ऑफ दे यर अवार्ड कि से पैरा स्पोर्ट्स परसन ऑफ दे यर का जो पुरशकार है यह मिला है तो इसका करेक्ट अंसर होगा यह अवनी लेखरा को मिला है इसका करेक्ट अंसर है पैरा ऑलंपिक पदक विजेता अवनी लेखरा को टर्फ दोहजर बाइस में पैरा स्पोर्ट्स परसन ऑफ यर का जो पुरशकार है और फिक्की का इंडिया स्पोर्ट्स अवोर्ड्स जो है ये मिला है पूर्वे रंजी क्रिकेटर सरकार तलवार को lifetime achievement of the year पुरशकार से सम्मानित किया गया और ये जो श्रेक कादियान को special sports portion of the year चुना गया है और खेलो को बड़ावा देने के लिए ओडिशा को सरुस्रेश राज्ये के रूप में सम्मानित किया गया है second number question है who has been appointed as the member of union public service commission किसे जो संग लोग सेवा आयोग है इसका सदश्य नियुक्त किया गया है तो इसका correct answer होगा ये बनी है प्रीती सूदन बनी है ये इसका correct answer है राश्टपती ने पूर्व स्वास्ते सचिव प्रीती सूदन को संग लोग सेवा आयोग UPSC का सदश्य नियुक्त किया गया है और संग लोग सेवा आयोग UPSC में एक अध्यक्ष का पद होता है और इसके अधिक्तम दस सदश्य हो सकते हैं सूदन के नियुक्त के बाद भी आयोग में अभी भी चार सदश्यों के जो पद है ये रित है और आयोग के प्रतेक सदश्य का जो कारेकाल है ये 6 वर्ष के लिए या 65 वर्ष की आयोग जो भी पहले पूरी हो तक होता है और राष्टपती के द्वारा अध्यक्ष और सदश्यों को नियुक्त किया जाता है वही समय पूर्व राष्टपती द्वारा सविधान में प्रदान की गई प्रक्रिया के तहत हटाया भी जा सकता है संग लोग सेवा आयोग मतलब UPSE Union Public Service Commission भारतिय प्रशासनिक सेवा IAS और भारतिय विदे सेवा IFS और भारतिय पुलिस सेवा IPS सहित अन्य के अधिकारियों का चैन करने के लिए सालाना तीन चर्णों मतलब प्रारम भेक Preliminary और इसके बाद में में और इसके बाद में जो इंटर्विव होता है आदी में सिविल सेवा परिक्षा आयोजित ये करवाता है सेवी ने किसी BAC का जो नया MD और जो CEO है ये गोशित किया है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बने है सुन्दर रमन राम मूर्ती जो है ये बने है एसका करेक्ट आंसर है बाजार नियामक सेवी ने सुन्दर रमन राम मूर्ती को BAC का प्रभन निदेशक और मुख्य कारे का जो कारे पालक अधिकारी है CEO है ये नियुक्त करनी की मंजूरी दे दी है BAC यानी Bombay Stock Exchange भारतिय स्टोक मार्केट का एक प्रमुक स्टोक एक्शेंज है और BAC ने नियामक किये सूचना में कहा है कि ये नियुक्ती उन्हें दी गई पेशकर्ष की स्विक्रती और शेहर दारकों की मंजूरी समयत अन्या नियम एवं शर्तों पर निर्भर है करीब पाँच महीने के इंतिजार के बाद सेवी ने 62 वर्षी है राम मूर्ती के नाम को BSE CEO पद के लिए मंजूरी दी है सुन्दर रमन के लिए ये स्टोक एक्शेंज में दूसरा कारेकाल होगा और वे करीब 20 वर्षों से ये नैशनल स्टोक एक्शेंज में काम कर रहे थ टॉप अपोइंट्मेंट्स के हम बात करें तो जो गोपाल विठ्थल है ये अपोइंट हुए है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ जी एस में रितुराज अवस्ती जो है ये नए चैर्मेन बने है लो कमिशन के किशोर कुमार बासा जो है ये नए चैर्मेन बने है नैशनल मेमो authority के तेयब इक्राम has been appointed as the president of the Asian Hockey Federation, किशोर रेडी was elected as the president of the Sri Lanka India Society for the year 2022 or 23, fourth number question है, which state's chief minister inaugurated the SIPCOT technology park, किस राजी के मुख्य मंतरी ने SIPCOT प्रोध्योगिक पार का उधगाटन किया है, तो इसका correct answer होगा, है ये 2022 और 23 के बज़ट सत्र में एक घोशना के बाद किया गया कि कोयमबटूर, पेरंबलूर, मुद्धूरे, वैलोर और तिरुवलूर जिलों में नए पार्क इस्तापित किये जाएंगे और सरकार को उमीद है कि पेरंबलूर जिले में गैर चमड़े के जूते और उनकी संबंदिर कमपनिया 5,000 करोड रुपे का निवेश आकरशित करेंगी और 50,000 लोगों के लिए जो रोजगार है ये सरजित करेंगी कमपनिया रोजगार में महिलाओ को तरजीह देगी और जिले के आर्थिक विकास का मार्क भी प्रशस्त्र करेगी तमिलनाडू के हम बात करें The Tamil Nadu government constituted a panel for the protection of welchers Tamil Nadu state government notified India's first slender loris century Pegatron has started manufacturing the iPhone in Chennai तमिलनाडू कैबिनेट हैज अप्रोव तू रेगुलेट ऑनलाइन गैंबलेंग फाइब नंबर ग्वेशन है फू है फू हैज बीन ओनाड विद एमिसरी ओफ पीस अवोर्ड दे एमिसरी ओफ पीस अवोर्ड से किसे सम्मानित किया गया है तो इसका करेक्ट अंसर होगा ये दिया गया है श्री रवी शंकर को सीस का करेक्ट अंसर है भारतिय आध्यात्मिंग नेता और वीश्विक इस्तर पर मानगता की वकालत करने वाले श्री श्री रवी शंकर को अमेरिकी शहर मेंफिस में राश्ट्रिय नागरिग अधिकार संग्राले के द्वारा प्रतिस्ट द एमेश्री और पीस पुरशकार से सम्मानित किया गया है और रवी शंकर को उनके अन्युयाई श्री श्री और गुरुदेव जैसे सम्मान सूचक शब्दों से सम्भोधित करते हैं श्री श्री रवी संकर स्वम सेवी गैर सरकारी संगठन आट ओफ लिविंग के संसापक है और ये संगठन स्वास तकनीक पर आधारीत कई तनाव निवारण और आत्म विकास कारी करम ध्यान और योग का प्रक्षिक्षन देता है शिक्स नमबर क्वेशन है दे चीफ मिनिस्टर ओफ विच स्टेट एस लौंच दे एमलान एनीमिया मुक्त लाख अभियान किस राजे के मुख्य मंत्री ने एमलान एनीमिया मुक्त लाख अभियान शुरू किया है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ओडिसा गवर्मेंट शुरू किया है और इसा में महिलाओ और बच्चों में ऐनीमिया की समश्य का पौण उनमूलन सुनिश्चित करने के लिए मुख्य मंत्री नवीन पटनायक ने राज्य spending जो है यह कारिक्रम राज्य भर के 55,000 सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों और 54,000 आंगनवाडी केंद्रों में शुरू किया जाएगा सारोजनिक स्वास्ते योजनाओं पर गहन ध्यान देने के साथ ओडिसा ने कई स्वास्त संकेत को जैसे की तीका करन, शेशु म्रत्यूदर, मात्र म्रत्यूदर, शेशु और छोटे बच्चों के आहार और अलप पोशन में सुधार दिखाया है ओडिसा की हम बात करें बाजी राउट नेशनल फुट्बोल टूनामेंट हैस बीन इनोग्रेटेड इन ओडिसा ओडिसा गोर्मेंट हैस अनूंच चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन जो है यहां पर बनाए जाएंगे ओडिसा विल क्रियेट डाइजेस्टर मैंजमेंट वरियर्स तो देल विद डाइजेस्टर ओडिसा चीफ मिनिस्टर लॉंच्ट अग्रिकुल्चर क्रेडिट पॉर्टल सफल फॉर फार्मर्स दगवर्मेंट ओडिसा हैस अबोलिस्ट कॉंट्रेक्च्चुल रिकूट्मेंट सेवन नंबर क्वेशन है हुँ हैस रिकॉगनाइजड हिमालई याग एज फूड एनिमल किसने हिमालई याग को खाद्य पश्चु के रूप में मानेता दी है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये मिली है एसका करेक्ट आंसर होगा भारतिय खाद्य सुरक्षा और मानेक प्राधी करणनी हिमालई याग को फूड एनिमल के रूप में मंजूरी दे दी है और एसकी मंजूरी मिलने के बाद अत्यदिक उचाई पर रहने वाले जानवरों की आबादी में तेजी से हो रही जिले में रास्ट्य अनुसंदान केंद्र याग के निदेशक डॉक्टर मिहीर सरकार ने कहा है कि देश में याग के आबादी पिछले कुछ वर्षों में खतरनाक दर से घटी है और हिमाले याग का प्रियोग प्रारम पर एक रूप से दूद और मास के लिए किया जाता है रास्ट्य अनुसंदान केंद्र याग ने खार्दे पशु के रूप में मना जो है मानने के लिए साल 2021 में ही FSS AI को एक प्रस्ताव दिया था हालांकि FSS AI ने पशु पालन और डेरी विभाग की सिफारिशों के बाद इसकी आधिकार एक तोर पर मंजूरी दे दी है और ये पशु हिमाले इलाकों के उच्छ स्तान पर रहने वाले लोगों के लिए बहु आयामी, सामाजिक, सांस्क्रतिक, आर्थिक भूमी का निभात प्रसुन जोशी को अपना ब्रैंड एंबसेटर जो है ये पॉइंट किया है तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये उत्राखन गवर्मेंट ने किया है सीज का करेक्ट आंसर है उत्राखन सांस्क्रतिक विरासत को प्रोटसहित करने के लिए सरकार ने लेखक और जो गीतकार है पदम श्री प्रसून जोशी को ब्रैंड एंबसेटर बनाया है सच्चिव संस्क्रति एवं धर्मस्व हरीचंद्र सेमवाल की और से इस समंध में आदेश जारी किये है संस्क्रति निदेशाले की और से पदम श्री प्रसून जोशी को राजे का ब्रैंड एंबसेटर बनाने का प्रस्ताव शाशन को भीजा गया था उत्राकंड की हम बात करें तो इसकी स्थापना जो है ये 9 नवंबर 2000 को हुई थी इसकी जो कैपिटल है ये धैरदून और गयरसेन है और टू नेबरिंग जो स्टेट है ये है हिमाचर प्रदेश और उत्तर प्रदेश टू नेबरिंग कंट्रीज है तिबबत और नेपाल जो मुंबई है इसके अंदर 22 वी पोजिशन पे रहा है फ्रीमियम आवासिय संपतियों की कीमतों में सालानी भड़ोत्री को आकने वाले वेश्विक सूचकांग में जो मुंबई है ये 22 वे इस्तान पे पहुँच गया है नाइट फ्रेंग की तरब से जुलाई से सितंबर जो है तिमाई 2022 के लिए तयार प्राइम ग्लोबल सिटी सूचकांग पर आधारित एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इस तिमाई में मुंबई के अलावा बैंगलूरू और दिल्ली में भी आवासिय संपतियों की ओसत कीमतों में व्रदी दर्ज की गई है जुलाई से सितंबर तिमाई में मुंबई इस सूचकांग के आधार पर 22 वे इस्तान पर पहुंच गया जबकि एक साल पहले की समान तिमाई में ये जो है ये 49 वे इस्तान पर था दुनिया भर के 45 से अधिक शहरों की प्रीमियम आवासिये एकायों की कीमत में होने वाले उ थर्ड बीन कमिशंडर ऑई सी जखी एडवांस लाइट हैलिकॉपटर एंडीकॉप्टर के थर्ड कहां कमिशन किया गया है तो इसका correct answer होगा तो इसका correct answer होगा इसका जो commission है ये चेन्नई के अंदर किया गया है ये इसका correct answer है भारत की समुद्री सीमा की निगरानी को मजबूत करने के लिए Indian coastal guard को नया अथियार मिल गया है और Advanced Light Helicopter MK3 coastal guard में शामिल हुआ है हेलिकॉप्टर के एक squadron को चेन्नई में समारों के दोरान coastal guard में commission किया गया और इस हेलिकॉप्टर का इस्तेमार समुद्री सीमा की निगरानी के लिए होगा MK3 हेलिकॉप्टर की मदद से तमिल नाडू से लेकर आंधर प्रदेश तक सामरीक और आर्थिक रूप से अहम ठिकानों की सुरक्षा की जाएगी चले कल के जो MCQ है उन्हें हम revise कर लेते हैं तो इसका correct answer होगा ये बैंगलूरू के अंदर जो है आयूजित किया जाएगा किस देश ने साइबर सुरक्षा को बड़ावा देने के लिए इंडो पैसिफिक रंडीती शुरू की है तो इसका correct answer होगा ये Canada ने की है डीस का correct answer है थर्ड नमबर क्वेशन है किसने हर घर गंगाजल परियोजना का शुबारम किया है तो इसका correct answer होगा ये बियार गौर्मेंट ने किया है नितिश कुमार के द्वारा फॉर्ड नमबर क्वेशन है किस राजे में स्वच्छता के मामले में इंदोर की तरश पर सफाई व्यवस्ता का मसोदा तयार किया जाएगा तो इसका correct answer होगा ये उत्तर प्रदेश के अंदर किया जाएगा फॉर्ड नमबर क्वेशन है भारत में मात्र मृत्यू अनुपात घटकर प्रती एक लाग जीवित जन्मों पर कितना हो गया है तो इसका correct answer होगा ये हो गया है सित्यान में प्रती लाग लाइव बर्थ हो गया है ये इसका correct answer है सिक्स नमबर क्वेशन है किस देश के ग्रेट बेरियर रीफ को विश्व धरोर के रूप में सुचिबद किया जाएगा तो जो ग्रेट बेरियर रीफ है ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर है सेवन नमबर क्वेशन है मरियम बेविस्टर ने किसे 2022 के लिए वर्ड ओफ दे इयर गोशित किया है तो इसका correct answer होगा ये किया गया है गैस लाइटिंग को ये इसका correct answer है एट नमबर क्वेशन है किस देश की फिल्म नारगेसी ने IFFI में ICFT युनेश को गांधी पुरशकार जो है ये जीता है तो इसका correct answer होगा ये जो फिल्म है ये इरान की है नाइन नमबर क्वेशन है किसे INTUC करनाटक का नया अध्धक्ष न्यूप किया गया है तो इसका correct answer होगा ये बने है लक्षमी वैंकर टेश बने है C इसका correct answer है 10 नमबर क्वेशन है किस राज्य के मंत्री मंडल ने मानसिक स्वास्ते और सामाजिक देखभाल नीती को मंजूरी दी है तो इसका correct answer होगा ये दी है मेगाले गौर्मेंट के द्वारा इसका correct answer है और ये था कल का study gloss question 3 दिसंबर का IPPB ने कहां भारत का पहला floating वित्य साक्षर्ता श्रिविर जो है ये आयुजित किया है तो इसका correct answer होगा ये जो है जम्मू और कश्मीर के अंदर स्तापित किया गया है बारत सरकार के स्वामित वाले इंडिया पोस्ट payment bank ने श्री नगर के अंदर जम्मू और कश्मीर की जो विश्व प्रशित डल धील है इसके आसपास भारत का पहला तेरता हुआ वित्य साक्षर्ता जो शिविर है ये शुरू किया है और यह है आप लोग के लिए आज का study gloss question पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत वाला राज्य कौन सा बना है तो इसका अंसा मुझे comment section में दीजेगा यह हमारा telegram है यहाँ पर आपको सारे question quiz के format में available होंगे I hope आपको sessions पसंद आ रहे होंगे अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें like कीजे अपने दोस्तों के साथ में share कीजेगा तो चले मिलते हैं हम एक नए session के साथ में thank you